अम्भूर्भु वस्चहा तत्सवितुर्वरेन्यम् भर्गों देवस्चही महीं धियो यो नह प्रचो द्रया मार शक्ति आज स्राज्य चिंतन का हमारा क्रिमांगे 291 और आज के विश्य है संस्क्रत को विश्च वाश्चा कैसे बनाए जाए अब हम आज के जो विश्य लेंगे आधरनी आरेन पांडी साब लेंगी डायट अधि इस स्वाध्याय चिंतन कारिकरम के प्रणेता संवाणिय श्री अलविंद कुमार सर्मा जी और इस कारिकरम से प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूट से जड़े हुए जितने भी दर्शक और सुरुता ब्रंद हैं उन सभी को मेरा प्रणाम अधिया पांडे जी आज जिस विशय को लेकर के अपना वक्ता पर प्रस्तुत करने वाले हैं वह विशय हमारी भारतिय संस्कृति की आत्मा का विशय है यदि भारत के संस्कृति से संस्कृत को कुछ देर के लिए एक तरफ कर दिया जाए तो संभवता भारतिय संस्कृति पून रूप से अप पंगू हो जाएगी और निंश प्राण हो जाएगी इसलिए आज का विशय है बहुत ही महत्वपून है इंतन पून है और बड़तमान परिश्थतियों में शाशन और सरकार को विद्यालेयों को शिक्षिकों को और जीवन चे जुड़े हुए जिनको शूत्रों के आवसकता है ऐसे शभी व्यक्तियों के लिए बहुत ही सम्मानिये पांडी जी से अनुरूत करूंगा कि वह अपने वक्तवी को प्रारम करने का कश्ट करें सम्मानिये पांडी जी ओ ओ धन्यवाद डॉक्टर स्री रांपर का शर्मा जी सबसे पहले गायत्री मंत्र का उच्छान करते हैं ओम दूर्वास्वाद असमितुर्वरेणियम अर्गो दी मस्यथी मही यो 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 अप्रजुदया ओम मैं दो मंत्रों बैदिक मंत्रों से प्रार्शना करता हूं अपने लिए आप सब के लिए ओम विश्वाणि दीव सबितर दूरितानि परासुवा यदभद्रम तन्न आसुवा ओम अगने नयसुपथाराई यस्मान विश्वाणि दीव वयुनानि विद्वान यो यो ध्यस्मा जुहुराणमेनो भोईष्ठांते नम उक्तिम विधेमा यह सकल जगत के उत्पादक प्रकाशत स्वरूप परमातमन आप हमारी सारी बुराईयों को बाधाओं को दूर करें और जो कल्यान कारी हो वहमें प्राप्त हो है अग्रणी अगणी सुरूप परमात्मन आप हमको सद भुधी सन्मार्ग पर चलाते हुए संमृध्धि को प्रदान करें इस मार्ग में जो भी बाधाये आए उन्हें आप दूर करें हम आपको बारवार प्रणाम करते हैं सर प्रथम श्री अर्विंद शर्मा जी को बहुत बहुत आभार प्रणाम उन्होंने अपने भगीरत प्रयत्म से इस स्वाध्या सत्संग के धारा को गंगा को गंगा प्रवाह को चालू कर रखा है और मैं अब इनन्दन करता हूँ आप सभी बिद्वान शोताओं का जो इसमें बरावर साथ देते हैं जिसके कारण से यह धारा चल रही है सभी तरह से विविन प्रकार के विशे आए आज अभी अभी जैसा स्री अर्विंद शर्मा जी ने कि इसी विशे पर बोलना है तो मैं तरह सोच रहा था कि जो मेरा विशे चल रहा है उस पर ही बोलूँगा मैं लेकिन फिर भी इस समय मैं क्या कहो कर मुझे से पूरा थोड़ा सा भी समय मिला होता तो मैं आपके सामने बहुत अच्छी तरह से सुबध रूप में इस विशे को सामने रखता तो मैं प्रयास करूँगा कि पचास मिनिट का समय होता है इसमें बहुत से मैटर किस तरह से मैं वेद से लेके अब तक इसको सामने रखता आपके फिर भी चूंकि वो यही कहा कि संस्कित विश्वभाशा कैसे हो सकती है यह विश्वभाशा कैसे हो सकती है यह विश्वभाशा कैसे हो इसे करते समय क्या दिमाग में रहा है मैं नहीं कह सकता यदि मुझे बोलने को कहा जाए संस्क्रित के बारे में और संस्क्रित को विश्व भासा कैसे हो इसके बारे में तो मैं इस विश्व को इस तरह से रखना चाहूंगा जो मेरे दिमाग में इस समय आ रहा है कि संस्क्रित कैसे संपर्क भाषा हो सकती है विश्व भाषा का क्यारत है ऐसा तो नहीं जैसे उन्होंने का राष्ट भाषा हिंदी राष्ट भाषा हो सकती है इसी तरह से कहीं विश्व को चैन करते समय वक्ता के मस्तिष्क में यह हो कि विश्व भाषा इसी तरह से हो कि सार यह मानना है कि एक भाषा को कि सब जगे लागू नहीं किया सकता कि यह आप भी अनुवाव करते होंगे पारंपेरी रूप से हम जब बोलते हैं तो चुंकि हम भी भारत में रहने वाले हैं तो विविता की बहुत ही शे सलेंग और बदा जाते हैं उसका प्रश है क्वह इसके शर से स्लेंग्स तो वूपत करेंगर और विश्विस्तर पर तो अनेकों भाषा हैं तो वो मेरे द्श्ट्रिय से यदि मेरे से ये कहा जाए कि क्या संस्कृत विश्म भाशा हो सकती है तो विश्म भाशा का मतलब यह निक एक ही भाशा हो पूरे विश्म मैं इसको इस तरह से सोचता हूँ कि संस्कृत जो है वो संपर्ग भाषा हो सकती पूरे विश्व में संपर्ग भाषा होने के लिए क्या गुन होने चाहिए जो मेरे समय दिमाग में आ रहे हैं मैंने पहले से इसकी तैयारी नहीं किया एक तो यह कि वहां पर जो भाषा बोली जाती हो उसका कुछ मिलान हो संस्कृत से और जो संस्कृत शब्द है संस्कृत भाषाओं में शब्द आये हैं उनको यह सिद्द किया सके कि वह सुपीरियर आज कल कंप्यूटर का जमाना है आपने सुना होगा मैंने कोई प्रामालिक रूप से नहीं खोजा है पढ़ा है कि वह सोशल मेडिया पर कि नासा ने इसमें रिशेर्च की यह कंप्यूटर जानने वालन रिशेर्च की तो यह पाया कि कंप्यूटर के लिए सबसे उप्यूक्त भासा संस्कृत है ऐसा मैंने सोशल मेडिया पर पढ़ा कारण में चुगि संस्कृत जानता हूं इसलिए मैं यह कह सकता हूं इसका कारण हो सकता है संस्कृत का व्याकरण बहुत मजबूत होना नियमा अनुसार को होना पानली ने जिस प्रकार से व्याकरण को बनाया या संस्कृत भाषा मूल रूप से धातूं से निकलती है उनकी प्रत्यक शब्द में रूट होते हैं और उसके नियम होते हैं उसके अनुसार उसके अर्थ होते हैं दूसरी बात यह समझ में आती है कि संस्कृत की जो वैसिस्ट हैं संस्कृत की जो विशेस्था हैं उनके कारण से लोग इसके स्विकार कर सकते हैं मैंने एक जगे यह पढ़ा था कि सोलिवियं सत्री शदाब्दी में बेस्ट बंगाल में कोई एस्वेशिशन हुई थी वहाँ पर जब लोगों ने लातिनी लेटिनी भाषा को जानने वाले थे और फ्रेंच भाषा को जानने वाले थी यह पुरानी भाषा हैं माने जाती हैं पास क्याते हैं उसमें तो उन्होंने जब इसके एक तुलनात्मक अध्यन किया संस्केट भाषा से तो उन्होंने ये पाया आप्पर पड़ा होगा इसमें कि काफी शब्द मिलते जूलते हैं खास कि मातर शब्द जैसे हैं मातरी को मदर कहते हैं इंगलिश में और मुझे इसमें पूरी तरह से नहीं ध्यान है इसी तरह से पिता के शब्द में भी फाद दूसरी बात आती है जो मैंने कहा कि संस्क्रित पहले भारत वर्ष में किस रूप में रही हो भारत वर्ष में जो संस्क्रित की देन है यह आप सब जानते हैं कि पांच जार से दसजार साल पहले लिखे गए इतने प्रावड अवस्था में रिशियों ने उसको ध्यान करके उपासना की और ऐसा ही लगता है कि इसी से सब्धिताओं में इनका प्रसारण हुआ राजा एक संस्वित का भाषा का बढ़ने का कारण जो है कि राजाओं से संरक्षित थी तो यदि हम संस्वित को विश्व की संपर्ग भाषा बनाना चाहते हैं तो मेरे हिजाब से हमको पहले यहां सिद्ध करना पड़ेगा कि यह संस्वित को दूसरे लोग क्यों अपना है एक तो अपना है इसकी विशेस्ता के कारण विशेस्ता क्या है इसमें कितना साहित यह उपलब्द है इसका संस्क्रित का साहित कितना उपलब्द है संस्क्रित भाष्षा किस तरह से किन किन विशयों पर हमें ज्यान देती है जैसे सका विशाल शब्दकोष है शब्दकोष के उपराई आप तो बहुत healthy बोला जा सकता क्यों कोई भी शब्द हम लेते हैं तो कैसे निकलता है जैसे हम इसकी विशेस्थता क्या है वेदों में पढ़ते हैं एक शब्द गव है तो गव शब्द गाय के लिए उप्योग होता है मा गव शब्द किरणों के लिए भी उप्योग होता है गव शब्द प्रत्वी के लिए भी उप्योग होता है गव शब्द इंद्रियों के लिए भी उप्योग होता है इसी तरह स जब हम कोई एक शब्द ले लेते हैं मालत मान लीजिए तरह तरह के शब्दों के जो विशाल अर्थ हैं उससे भी इसकी एक विशेस्ता बनती है संस्कित भाशा की राजाओं के बारे में कहा गया एक श्लोक मेरे सामने है उसको मैं करता हूँ कि संस्कित भाशा के लिए इतनी ज़्यादा आदर देते थे कि पुत्रों पियो भवेन मूर्खह सा पुराद भहिरस्तु में कुम्भकारों पियो विद्वान सा तिस्ठदु पुरे मम ये कहा इसमें यदि मेरा पुत्र भी मूर्ख है संस्कित नहीं जानता है तो उसे सभा से बाहर कर दिया जाए और यदि कुम्भकार भी विद्वान है तो मेरे सामने रुके इतनी आदर की द्रिष्टी से संस्कित भाशा को देखा गया बालमी की रामयन में हनुवान जी के वारे में ये वर्णन आता है कि जब वो अशोग वाटिका में गए और ये कहा उन्होंने कि हम सीता से बात करेंगे तो कैस भाशा में बात करें तो हनुवान जी के लिए कि श्लोक वहां पर दिया है उन्होंने यदि वाचम प्रदास्यामी द्वियाती रिव संस्क्रितां रावन मन्यमाना मा माम सीता भीता भविश्यत्री कि रावन इतना संस्क्रित का जानने वाला था कि हनुआ जी सोच भी कि रावन का रूप धारन करके आया रामनि संस्क्रित में बोलता था इसलिए मैं उसी में से बहात करो कि में तो कि थो सं में शाहित्री हमारे पास कि उसमें मानवजाती का इतिहास भी है ंत सब्द कोश भी है और संस्क्रित की शास्त्रिय दृष्टी भी बहुत बड़ी है शास्त्र तो आप सब जानते ही हैं कि चार वेद हुए विवेदांग हुए फिर आरण्यक हैं ब्राम्मन करंथ लिखे गए उसके बाद उपनिशदें लिखी गई यह ग्यारा उपनिशद तो संस्कित भाषा में जो आध्यात्मिक पक्ष है वो तो उसका विशाल है ही लेकिन जो मानवी पक्ष है मानवी पक्ष माने जो इतिहास और जो नाटक जो सब लिखे गए उसके जो विशेस्ता हैं वो भी बहुत ही महत्त्वपून है जैसे अब उन्होंने कहा कि मानव मनुष्य बना दिया मनुष्य शब्द लिखा तो मननाद मनुष्या मनन करने से मनुष्य हुआ यो मननम कर तुम समर्था समनुष्यों अस्ति जो मनुष्य मनन करने में समर्थ है वह मनुष्य है तो मनन शक्ति के करान लोग से उपर हो जाता है जो पूरी शेयनात पुरुशा पुरुशयम कहते हैं तो पूरी हो गया जन कहते हैं तो जम्हें जनन प्रजनन करने की शक्ती होती तो जनन कहते हैं नागरिकों से उच्चिता रहतों से नर कहते हैं या नरती नयती संचालयती जो ले जाने में नैन करने में मार्क दिखाने में सम तो इस तरह से संस्क्रित के शब्दों की विशालता सब को पता है इसमें अब बात या आती है कि संस्क्रित को हम कैसे पढ़ाएं जिससे कि यह संपर्क भाषा हो यह इसमें लिखा हुआ है कहीं पर मैंने पढ़ा था कि संस्क्रित की जो पहले पद्यती थी गुरुकुल पद्यती वो बड़ी महत्तुपून थी और गुरुकुल पद्यती के समाप्त हो जाने से ही यह संस्क्रित का जो जो ग्यान है संस्क्रित का जो आदान परदान है गुरु जिससे से पढ़ाया करते थे वो इसमें समाप्त हो तो यदि संस्क्रत को संपर्ख भाषा बनाना है तो हमको सबसे पहले यह सिद्ध करना पड़ेगा कि संस्क्रत उपयोगी क्यों है उपयोगी का बतलब यह है कि हम कैसे इस सब को लाव दे सकते हैं तो हमारे पास क्या ग्यान है यह सब को पता होना चाहिए दूसरा संस्क्रत के बारे में जो शाशन करने वाले लोग है प्रशाशन हैं वो इसमें महतुपूर्ण का कहते हैं रोल निवा सकते हैं अदा कर सकते हैं कि अगर हमारा जो प्रशाशन है वो इसको अपनाए किसी तरह से तब हम इसको और आगे बढ़ा सकते हैं संस्क्रित के वांगमें की विशेस्ता में मानों संस्क्रिती के बारे में इसमें बताए सकता है, समाज के बारे में बताए सकता है, हमारे पास अनेकों इस तरह के ग्रंथ हैं, जिसमें की चाहें वो राजधर्म के बारे में हो, चाहें वो और विशे के बारे में हो, अब बारे में जो अक्षर इनके जोबर बनाए महेश्वर सूक्त जैसे आपने पढ़ा होगा पानिने चौदा सूक्त लिखे एक गरंथ लिखा गया नंदिकेश्वर काशिका नंदिकेश्वर काशिका में तो इन शब्दों के जो आध्यात्मिक अर्थ हैं वो सब लिखें सब इनों ने यहाँ पर भी एक बात और मुझे याद आती है कि मैक्समूलर नामत बिद्वान का बड़ा नाम आता है संस्कृत को बढ़ाने में अर्वा चीन इस तमें आधने की योग में कि उन्होंने वेदों का उपनिश्द का सबका प्रांस्लेशन किया और उन्होंने यहां तक लिखा कि यदि मुझे ये कहा जाए कि सबसे महत्वकून भाषा यदि मुझे अपनाने को कहा जाए तो वो कहेंगे कि संस्कृत है और भारत मेरे लिए बहुती आदर्श है इस बारे में जहां पर की संस्कृत की भाषा है तो संस्कृत के संरक्षन के बारे में इस समय बहुती आवश्यक्ता है इस तरह से अधी हम संस्कृत के प्रत्येक शब्दों को लेके चलें जैसे मैं आजकल पंचितंत्र पर ही बोल रहा हूं तो उसमें दंड नीती के बारे में जैसे अर्थशास्र कोटिल लेका अर्थशास्र सभी समझते हैं इस बात को तो मैं ये समझता हूं कि संस्कृत के यदि प्रशासन इसको अपनाएं और हम उसको सरल रूप में प्रस्तुत कर दें तो संपर्ख भाषा के रूप में ये प्रस्तुत हो सकती है अभी हमने आदर्णी स्री राजेंद्रनाथ पांडे जी का वक्तव संस्कृत भाषा के बैस्विक संबंधों को लेकर के सुना है उनका अब अप्तव वास्ता में भहुत ही प्रिणास्पद और चिंतन परत्था उन्होंने कई ऐसे कारण और उपाय बताए जिससे की संस्कृत भाषा को विश्व इस्थरिये संबाद के रूप में संपर्क के रूप में समझा जा सकता है प्रियोग में लाया जा सकता है इसके लिए स्वासन की इस्थर शक्ति का भी होना आवश्च है कि बैस दिसा में कुछ शकारात्मक प्रयत्न करें बैसे तो बड़तमान भारत सर्कार की जो राजनीतिक उनका दन है उसके संकल पत्र में यह लिखा हुआ भी है कि हम संस्कृत का विकास करेंगे उसी की हमें प्रतिक्षा है कि वो दिन कव आएगा जब भारत सरकार संस्कृत के विकास के लिए को ऐसी योजना बनाएगी जिस योजना के संबंद में चर्चा समानिय पांडे जी कर रहे थे संस्कृत वासा की विशेष्थाओं के अंतरगत उन्होंने कई ऐसे पहलूँ पर ध्याना कर सिट किया है जो आने वाले समय के लिए बहुत ही विचारनिये हैं खोजपूर्ण हैं व्यवारपूर्ण हैं उन पर संस्कृत जगत और कंपूर्टर जगत से जुड़े हुए ज वासा जो संस्कृत है उसका जो ग्यान विच्ण है उससे पूरा विश्व लावानवित हो सके इसका प्रियास बहुत ही सरानिये रहेगा मैं सम्मानिये पांडी जी को इस बवक्तावी के लिए रदय से धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने हम सभी सरुताओं के लिए अपन प्रियोग के समय जैसा की व्याकरण संस्कृत की बहुत अजूती है जैसे आप अंग्रेजी में कोई बाक्य कहें उसमें करता कर्म क्रिया कोई वेदी आगे पीछे कर देंगे तो आपका अंग्रेजी का बाद के घरबड़ा जाएगा लेकिन संस्कृत में ऐसा नहीं है उसमें करता कर्म क्रिया को आगे पीछे करने से भी उसके अनुमाद में उसके हिंदी के भासांतर में कोई प्रवाव नहीं पड़ता जैसे ब कर्म पदों को कर्म पदों को और कर्ता पदों को हम आगे पीछे भी कर दें गच्छते ग्रामम बालकहा कर्या पद हमने पहले बोल दिया पर कर्म बोल दिया उसके बाद कर्ता पद बोला इस कर्म को ऐसे कर देंगे पर भी संस्कृत के बाके के बासांतर में कोई हानी नहीं कोई प्रभाव नहीं हुआ तो इसी कार्ण से नासा के वैज्ञानिकों ने ये कहा कि संस्कुत भासा विश्वकी सरवाधिक वैज्ञानिक और कम्पूटर में उप्योग लाए जाने बारी भासा है ताकि उसके जो भुनिय तरंगे हैं वो किसी भी परिष्टिती में परवर् जीए बहुत ही मार्मिक हैं और आदेश के सुव्ध प्रवुध नांगरिकों के द्वारा बिश्यारनी ये हैं कि वह सब मिलकर के संस्कुत भासा के विकास के विश्य में स्वयम वी चिंतन करें हूं सरकार को भी चिंतन करने के लिए प्रेजित करें कितना ही कहकर मैं अपन प्रणाम सब्सक्राइब और जैसे कि विचार के साथ अपना सुप्स करते हैं तो आज का जो विचार है वो संस्कत में रखते हैं वो स्वामी तुछ दाजी की दो लाइने मुझे संस्कत पूरी निया थी प्रिवी प्रियास करता हूं आवत ही हर्वे नहीं नैनन नहीं सने तुलसी वह न जाएए कंचन बरसे में हैं मैं अब हिंदी में है कि जिस इस इस घर में आपके जाने से लोग खुश नहीं होते हों और उन लोगों की आखों में आपके लिए ना तो प्रेम और नहीं इसने हो और उन लोगों की आखों में आपके लिए ना तो प्रेम और नहीं इसने हो वहां हमें कभी नहीं जाना चाहिए जहाए महां धनकी ही बश्चा क्यों ना हो अपने आत्रस अभिवान को हमेशा कर लीजएगा और चानदी बाढ़ करके करें अम् आ आ आ आ है आ है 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 इस तो ना आ आ है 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 आ Aum, Shanti, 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 Shanti. Aum, Shanti, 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 Sh शक्षान्ति व्रम्मा शान्ति, स्रवम्षान्ति। शांति ररे व screens Science, Samantha Shanti रे घे। ओम शान्ति शान्ति, मिक्म्ठे शान्ति। झाल झाल